Hello friends, welcome to back my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Homemade body lotion के बारे में। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि सर्दियों के मौसम में अक्सर जो हमारी स्किन होती है वो काफ़ी रफ़ और ड्राई हो जाती है। तो कई बार क्या होता है, हम मार्केट से बॉडी लोशन लेके कई बार उसे यूज़ करते हैं तो कई बार अचानक से कई बार इस इस लोशन का हमें साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है, क्योंकि इस बाज़ार के जो लोशंस होते हैं उनमें कोई कई तरह के केमिकल्स भी मिक्स होते हैं, कलर्स होते हैं। तो आज हम आपको बिल्कुल मार्केट के जैसा Homemade body lotion बनाना बताएंगे, तो प्लीज़ मेरा ये वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। तो चलिए जल्दी से ये पेन कॉपी उठाइए और फटाफट से मेरे इंग्रेडिएंट्स नोट कीजिए। तो आपको आपको इसके लिए चाहिए aloe vera gel, coconut oil, almond oil और विटामिन ई के कैप्सूल्स। तो चलिए देखते हैं आपने कितनी कितने इसकी क्वांटिटी लेनी है। आपने दो से तीन चम्मच एलोवेरा जेल ले लीजिए और दो चम्मच कोकोनट ऑयल और आधा चम्मच आपने बादाम का तेल लेना है और इसी के साथ आपने विटामिन ई के दो कैप्सूल ले लेने हैं। और इन सभी चीज़ों को एक अच्छे से साफ़ से बाउल में आप फटाफट से इसको मिक्स कर लें और एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो जाएगा। तो आपने इसको क्या करना है, एक क्लीन से कंटेनर में आपने इसे स्टोर कर लेना है और इसको दो से तीन महीने तक आपने इसको यूज़ करना है। अगर तीन महीने से ज़्यादा हो गया तो हो तो आप इसको इसको ना यूज़ करें। इसकी इसके अलावा आप इस बिल्कुल इस इसी तरीके का लोशन आप नया बना सकते हैं और फिर उसे यूज़ कीजिए। दोस्तों ये जो Homemade body lotion है इसका बेनिफिट ये है कि ये आपकी स्किन को काफ़ी ग्लोइंग बना देता है और soft and shiny skin हो जाती है इसको लगाने के साथ। और इसके जो कोई भी सबसे बड़ी बात यह है कि इस बॉडी लोशन का आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं रहेगा। और सर्दियों के मौसम में जो एलोवेरा जेल होता है वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और जो कोकोनट ऑयल है क्योंकि ये गर्म भी होता है और ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माना गया है। तो दोस्तों कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये बॉडी लोशन किस तरह से लगा। और प्लीज़ दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार ये इस लोशन को ट्राई ज़रूर करें, क्योंकि मैंने खुद पे ये ट्राई किया है, ये बहुत ही अच्छा लोशन है। तो प्लीज़ आप इसे ट्राई कीजिए और इसका रिज़ल्ट जो होगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो दोस्तों मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ अगर आपको नया नोटिफिकेशन चाहिए तो प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching friends.